दोस्तों, कोई भी Transformation तो देखने में बहुत आसान लगती है, उसके पीछे बड़ी मेहनत होती है, तब जाके शरीर में परिवर्तन होता है। इसीलिए निरंतर प्रयास करते रहो, सफलता जरूर मिलेगी। सुबह सबसे पहले लिया मैंने अपना ब्रेकफास्ट और आराम से gym पहुंचकर पी Black Coffee और शुरू किया आज का workout. हर एक्सरसाइज के किए 10 सेट, वो भी 10 रिपीटेशन के साथ, क्योंकि German Volume Training अकेली ऐसी एक्सरसाइज है जो fat loss, muscle building, strength, power and endurance में वृद्धि करती है। और एक बार Transformation करने के बाद जब लगातार आप workout करते रहते हैं तभी आपकी Transformation स्थिर रहती है। इसीलिए निरंतर प्रयास करते रहना बहुत जरूरी होता है। आपने देखा होगा कई लोग एक बार तो पतले हो जाते हैं, लेकिन कुछ टाइम बाद दोबारा वेट गेन हो जाता है, क्योंकि वो लगातार प्रयास नहीं करते। Gym के बाद खाए मैंने थोड़े से उबले हुए छोले विद वेजिटेबल। 5 बजे के आसपास ली Black Coffee और डिनर में ली बॉइल्ड वेजिटेबल। अब मैं चला सोने, मिलते हैं कल सुबह। Good night. ये बात तो आपने सुनी होगी कि लंबी दूरी तय करने के लिए भी छोटे-छोटे कदम बढ़ाने पड़ते हैं। निरंतर प्रयास करने से ही सफलता मिलती है। जरूरत है तो आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ने की। आराम से gym पहुंचकर पी Black Coffee और शुरू किया आज का workout. आज करेंगे चेस्ट का workout, इसीलिए सबसे पहले लगाए 100 देसी सपाटे और शुरू किया डंबल प्रेस से 10 set 10 repetition. German Volume Training ही एक ऐसी एक्सरसाइज है जो फास्ट fat loss करती है। मुझे तो बहुत अच्छे रिजल्ट हर बार मिलते हैं। आप भी ट्राई करेंगे तो पता चलेगा कि यस, ये अकेली ऐसी एक्सरसाइज है जो Muscle Building के साथ साथ Fat Loss भी करती है। ब्रेकफास्ट में लिए मूंग की दाल के चीले, फिर लंच में लिया छोले राइस एंड सैलेड। 5 बजे के आसपास पी Black Coffee और डिनर में ली मूंग की दाल उबली हुई। अब मैं चला सोने, मिलते हैं कल सुबह। Good night.
अगर आप मन में एक बार ठान लें तो मोटे से पतला होना और पतले से मस्कुलर बॉडी बिल्डिंग करना बहुत आसान है। ज़रूरत है तो राइट ट्रैक की। Gym पहुंचकर सबसे पहले पी Black Coffee और शुरू किया आज का workout. आज करेंगे शोल्डर का workout, हर एक्सरसाइज के करेंगे 10 सेट 10 repetition के साथ। साथ में एक बात अच्छे से समझ लेना कि जितना बड़ा रोल Transformation में workout का है, उससे कहीं बड़ा रोल आपके डाइट और डे शेड्यूल का है। सही तरीके से मेंटेन करेंगे तभी राइट रिजल्ट अचीव होंगे। इसीलिए ब्रेकफास्ट में लिया मूंग की दाल के चीले, वो भी ग्रीन पुदीना चटनी के साथ। लंच में लिया boiled dal with salad and chapati. Evening में ली Black Coffee और डिनर में लिया येलो दाल तड़का। अब मैं चला सोने, गुड नाइट।